हैं लो गाइज वाल कम एक तू मैं चैनल ईज़ि में कॉंसेक्ट आज हम देखने वाले हैं जीटिव के तरफ से कॉर्सेरा के खोर सीज है जो आपको फ्री में प्रोड कर रहा है जो यह जो सरक्यूलर है यह इस्स में का सरक्यूलर है जिसमें दिया गया है कि Coursera के तरफ से 3,800 online courses फ्री में दे रही है G2 के तरफ से तो आप G2 के अंदर कोई भी college में हो आप ये course कर सकते हैं So 3,800 online courses है जिसमें business में 1000 courses, technology में 700, data science में 380 Health related courses है 100 और social science related 780 और arts and humanities पे 341 तो जो भी आपका favorite field हो या तो फिर field के अंदर भी जो आपका favorite topic हो वो आप चूज कर सकते हैं पर इसमें फिर important features में क्या क्या दिया हुआ है कि only registered student will get access to Coursera courses इसमें एक link दिया गया उसमें आपको register करना पड़ेगा फिर ही आप ये course के लिए eligible होंगे फिर लिखाए no restriction regarding the enrollment in number of courses आप किते भी courses ले सकते हैं ये 3,800 courses के अंदर आपको जिते courses में enroll करना हो आप कर सकते हैं फिर all the courses are free, सारे courses free है फिर course के completion पे आपको certificate मिलेगा फिर enroll आप कब तक कर सकते हैं उसका last date है 31st July 2020 तो आपको course में जो भी course में enroll करना है आपको 31st July 2020 से पहले कर लेना होगा फिर 31st July 2020 के पहले आपने register कर लिया कोई भी course के लिए तो आपको September 2020 तक वो course को complete कर देना है और seats limited है इसलिए आपको first come first of basis पे मिलेगा course क्योंकि number of seats जो है वो limited है तो यहाँ पर दिया है कि registration link दिया हुआ है इस पर आप click करेंगे तो आपको एक Google form मिलेगा फिर last date of registration क्या दिया है 15 May 2020 तो आप याद रखिए आज है 95 2020 और इसका last date है 15 5 2020 तो आप यह registration लिंक पर click करेंगे तो आपका यह वाला form open होगा जिसमें आपको अपना full name, email id, contact number, category category मतलब आप student है teacher है जो भी है आप यहाँ पर select कर दिजिए student faculty या TPO फिर आता है enrollment number only for student अगर आप student हो तो आपका एक enrollment number दिया होगा आपका एक enrollment number होगा वह आपको यहाँ पर डालना है फिर है affiliated GTO institution name आपका institute का नाम डालना है फिर institute का code डालना है और GTO के कौन से zone के अंडर आपका college आता है zone 1, zone 2, zone 3, zone 4, zone 5, उसके हिसाब से आपको select कर देना है फिर आपको submit button आप hit कर देंगे तो फिर आपको GTO Coursera वालों के तरफ से एक mail आएगा पर लिखा है यहाँ पर bracket में के wait for 2-3 days after registration year to receive invites from GTO Coursera तो आप जैसे ही यह submit करेंगे यह form आपको एक से दो दिन तक का समय लग सकता है mail आने के लिए तो confirmation mail जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे है you are invited to learn on Coursera ऐसा mail आया है GTO plus Coursera वालों की तरफ से तो यहाँ पर आपको नीचे नीचे जाएंगे तो आपको आपको सब कुद दिया हुआ कि कितने courses है क्या है और आप कैसे learn कर सकते learn online learn anywhere यह सब उनके facilities हैं फिर इसके आने के बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है join now join now पर आप क्लिक करेंगे तो आपका यह वाला page खुलेगा तो ऐसे जी टी यू जी टी यू और start learning on coursera welcome to gujarat technological university मतलब जी टी यू on coursera start learning on coursera तो यहाँ से आपको join पर free करना है अगर आपका coursera पर अकाउंट नहीं है तो और अगर आपका coursera पर आपने पहले से sign up किया हुआ है तो यहाँ पर login बटन पर आप क्लिक कर दिजिए तो जैसे कि आपको दिख रहा है मेरा email id और password डाला हुआ है तो मैं यहाँ से login कर सकता हूं directly तो जैसे ही आप उस link पे क्लिक करते हैं आपको यहाँ पे gtu के page पे redirect करते हैं और फिर आप यहाँ से login कर सकते हैं जैसे कि मेरा login किया हुआ है यहाँ पे तो फिर हम नीचे नीचे जाएंगे तो कोर्स दिया हुआ है coronavirus के उपर फिर है advanced data science फिर advanced data science फिर advanced machine learning जो भी trending topics है उस पे इन्होंने courses यहाँ पे दिये होए फ्री में करने के लिए फिर augmented और virtual reality जो आज कल बहुत ही trending topic है फिर autonomous vehicle तो यहाँ पे मैं एक course में आपको enroll करके दिखा देता हूँ यहाँ पे आप लिक करेंगे introduction to self driving card तो यहाँ पे course आ गया है जो है 24 hours approximately 24 hours लगेंगे इस course को complete करने के लिए पर यहाँ पर 10 videos 4 videos module आपर जैसे नीचे नीचे जाएंगे तो आप देखेंगे आपर module 1 में 10 hours total 14 hours 14 वीडियोज है फिर week 2 में 5 वीडियोज वीडियोज और week 4 में 8 वीडियोज ऐसे आप sports को complete कर सकते हैं तो अब हम जाएंगे यहाँ पर 10 वीडियोज लिखा है वहाँ पे see all करेंगे फिर यहाँ पर यहाँ पर वेलकम टू चैल्फ राइजिंग स्पेशियालाइजेशन इस पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप जैसे की देख रहे हैं यहाँ पर एन्रोल पर प्ले लिखा हुआ है राइट साइड में तो मैं उसके क्लिक करूंगा यहाँ पर आप देख रहे हैं कि युनिवर्सिटी ओफ टोरेंटों के तरफ से इंट्रोड्यूस इंट्रोडक्शन टू सेल्फ ड्राइविंग कार्स बोर्स मुझे मिल गया है तो यहाँ पर एन्रोल यहाँ पर पूचराइए न्रोल स्टाट्स में नाइन मतलब आज नाइनध में हैं आज के डेट से ही सुरू हो चुका है तो यहाँ पर एन्रोल कर देंगे आब पिर ये पुछराई के एन्रोल विद लर्निंग प्रोग्राम्स इनके पूरे कोर्स में चार सीरीज है तो उसके आप कंटिन्यू कर देंगे इस तरीके से आप जीट्यू के तरफ से दिया हुआ ओल्मोस्ट 4,000 डैट इस 3,800 टू बी स्पेसिफिक पूर्सी से जो आप यहां पे एन्रोल कर सकते हैं हर एक फिल्ड में बहुत सारे पूर्सी दिये गए हैं आपको यह वीडियो समझ आया हो और आपको यह हैल्पूल हो और अगर आपको यह ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए थाकि आपके फ्रेंड्स को यह हैल्पूल हो थैंक्यू सो मच